हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Chicken biryani की रेसिपी। और बिरयानी बनाने के तो बहुत सारे तरीके हैं, पर आज मैं जो तरीका आपको बताने जा रही हूँ वो बहुत ही इजी है। इसमें घंटों दम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और स्वाद बिल्कुल दम बिरयानी जैसा। और साथ ही मैं आपको बताऊंगी Homemade biryani masala, जिसके कारण बिरयानी बहुत ही खुशबूदार और जायकेदार बनती है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी देखते हैं।
सबसे पहले हम बनाएंगे बिरयानी मसाला। तो यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ बड़े चम्मच धनिया, आधी छोटी चम्मच शाही जीरा, आधी छोटी चम्मच सौंफ, एक छोटा चम्मच काली मिर्च। साथ ही हम डालेंगे दस लौंग, इसके साथ डालेंगे सात हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, एक फूल जावित्री का, दस दालचीनी और इसके बाद हम डालेंगे दो तेज़पत्ता, एक चक्र फूल और अब हम डालेंगे दो बड़े चम्मच सूखी हुई गुलाब की पत्तियाँ। गुलाब की पत्तियों से बिरयानी मसाला बहुत ही खुशबूदार बनता है और इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे दो मिनट तक भून लेंगे जब तक कि मसाले से हल्की खुशबू ना आने लगे और उसके बाद हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये मसाला अच्छे से भुन गया है और ये देखिए, जब हम गुलाब की पत्तियों को हाथ से इस तरह से मसलेंगे तो ये देखिए बिल्कुल पाउडर जैसा बन जाता है। अब हम इसी स्टेज पर इसे हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे आधा जायफल, इसे हम ग्रेट करके इसमें डाल देंगे और उसके बाद इस मसाले को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे पीस कर एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। और ये देखिए हमारा खुशबूदार जायकेदार बिरयानी मसाला बिल्कुल रेडी है। इस मसाले को आप एक से दो महीने तक एक एयर टाइट कंटेनर में रखकर यूज कर सकते हैं। अब हम जिसमें मसाला पीसे थे उस मिक्सर जार को लेंगे और इसमें डालेंगे छः से सात हरी मिर्च। ये हरी मिर्च ज़्यादा तीखी वाली नहीं है, अगर आप तीखी वाली हरी मिर्च ले रहे हैं तो मिर्च की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। इसके साथ ही डालेंगे एक मुट्ठी धनिया पत्ती और फिर हम डालेंगे एक मुट्ठी पुदीना और इसे हम एक टेबलस्पून पानी डालकर इसको पीसकर हम पेस्ट बना लेंगे। और ये पेस्ट रेडी है, इसके हम ट्रांसफ़र कर देते हैं एक बोल में। तो चलिए मसाला रेडी हो चुका है और अब हम बनाने चलते हैं बिरयानी। तो सबसे पहले हम चिकन लेंगे। यहाँ पर मैंने आधा किलो चिकन लिया है और इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। मैंने पहले से ही वॉश करके रख लिया था। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसके साथ ही इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। और अब इसमें डालेंगे जो मैंने पुदीना, धनिया पत्ती और हरी मिर्च का पेस्ट बना कर रखा था, वो सारा पेस्ट इसमें डाल देंगे। और इसके साथ ही इसमें डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम फिटा हुआ दही। मैंने दही को पहले ही फेंट कर रखा हुआ था। और फिर हम डालेंगे ब्रिस्ता यानी कि फ्राइड अनियन। मैंने दो बड़े साइज अनियन को लेकर फ्राई कर लिया था तेल में। अब इसमें से हम आधे से ज़्यादा यानी थ्री फोर्थ अनियन हम मैरिनेट करने में डाल देंगे और थोड़ा सा बचा कर रखेंगे जिसका यूज हम बाद में करेंगे। और ये देखिए मैंने आधे से ज़्यादा डाल दिया है और ये थोड़ा सा बचा कर रखा है, इसका यूज हम बाद में करेंगे। अब इसमें डाल देंगे आधा नींबू का रस। और नींबू का रस डालने के बाद अब हम डालेंगे इसमें नमक। और यहाँ पर हम नमक डालेंगे एक छोटा चम्मच पूरा भरकर। और ये नमक भी मैंने डाल दिया। और अब इसके बाद हम डालेंगे केवड़ा एसेंस दो से तीन बूंद। केवड़ा एसेंस डालने से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और दो से तीन बूंद ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि केवड़ा एसेंस अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो वो कड़वा टेस्ट हो जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे जो मैंने बिरयानी मसाला रेडी करके रखा है उसे हम डालेंगे दो बड़े चम्मच बिरयानी मसाला इसमें डाल देंगे। मैंने जितना बिरयानी मसाला बना क्वांटिटी बताया है उसमें आप एक के जी चिकन का बिरयानी आराम से बना सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम फिर ढक कर मैरिनेट होने देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। तब तक हम चलिए चावल बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो बड़ी इलायची, दो हरी इलायची, दो इंच दालचीनी का टुकड़ा, सात से आठ लौंग, दस काली मिर्च, एक चक्रफूल, आधा जावित्री का फूल। और अब इसे हम चावल में हमें डालना है। तो चावल में आप इसे डायरेक्ट भी डाल सकते हैं ऐसे ही, लेकिन जब चावल बनने के बाद ये मुंह में आता है तो वो खाने में अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं यहाँ पर इसे पोटली में बनाकर डालूंगी। तो इसके लिए एक मसलन क्लॉथ लीजिए, कोई भी मसलन का कपड़ा आप ले लीजिए, पतला कपड़ा, और उसमें इन सारे मसालों को डालकर अच्छे से टाइटली बांध लीजिए। इससे क्या होगा कि इसका जितने मसाले हैं चावल में उसका फ्लेवर तो आ ही जाएगा, और जब आप चावल खाएंगे तो ये में खाने में आएगा भी नहीं। इस तरह से इसे हम गांठ लगा देंगे, इसमें अच्छे से बांध देंगे ताकि मसाले बाहर निकले नहीं। और फिर चावल बनाते समय हम इसको यूज करेंगे। चावल बनाने के लिए मैंने यहाँ पानी पहले से ही बॉईल कर रखा है और यहाँ पर मैंने लिया है 400 ग्राम चावल और इसे अच्छे से वॉश करके एक घंटा पहले पानी में भिगो कर रख दिया था। अब इस भीगे हुए चावल को हम उबलते हुए पानी में डाल देंगे और डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे जो मसाले की मैंने पोटली बना कर रखी थी, उस मसाले की पोटली को हम इसमें डाल देंगे।
और इसके साथ ही इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च बीच से कटी हुई और दो तेज़पत्ता। इसके साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती, थोड़ी सी पुदीना पत्ती और जो मैंने नींबू का रस मैरिनेट करने में डाला था उसका छिलका इसमें डाल देंगे। और साथ ही डालेंगे एक छोटा चम्मच देसी घी, दो छोटे चम्मच भर के नमक। यहाँ पर मैं नमक थोड़ा सा ज़्यादा पड़ता है क्योंकि थोड़ा सा आधा नमक तो चावल में एब्जॉर्ब कर लेगा, लेकिन आधा नमक पानी के साथ बाहर निकल जाता है, इसलिए नमक इसमें ज़्यादा लगेगा। और ये देखिए चावल अब करीब करीब पक चुका है। हमें 80 टू 85 परसेंट चावल को पकाना है। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ये पका हुआ है। अब हम इसमें से चावल को छान कर अलग कर लेंगे। बिरयानी बनाते समय चावल को पूरा नहीं पकाना चाहिए, थोड़ा सा वो कच्चा रहता है, मतलब 85 परसेंट तक आप कुक कीजिए। इससे बिरयानी का चावल काफ़ी खिला खिला बनेगा, क्योंकि जब हम दम लगाते हैं तो उसमें भी ये चावल थोड़ा सा पकता है। अब ये देखिए चावल को मैंने बोल में निकाल लिया है और जो ये तेज़पत्ता है इसे हम निकाल देंगे और इस मसाले की पोटली को निकाल लेते हैं। इस मसाले की पोटली जो मसाला इसमें है आप इसको भी यूज कर सकते हैं। इसे आप पीस कर किसी सब्जी में यूज कर लीजिए तो आपका ये वेस्ट भी नहीं होगा। इस तेज़पत्ते को भी निकाल देते हैं। और हाँ, एक चीज़ तो रह गया, ये हम नींबू का छिलका भी हटा देते हैं इससे। इसके कारण नींबू डालने से चावल काफ़ी सफ़ेद बनते हैं। तो चलिए अब चावल हमारा रेडी हो चुका है। अब हम बनाते हैं चिकन को। चिकन भी मैरिनेट हो चुका है। इसके लिए हम एक कुकर गर्म करेंगे और इसमें डालेंगे एक चौथाई कप तेल। और तेल मैंने वही यूज किया है जिसमें प्याज को भुना था, क्योंकि प्याज भुनने से उस तेल में प्याज का भी फ्लेवर आ जाता है, इसलिए आप वही तेल यूज कीजिए। इसमें डाल देंगे दो छोटे चम्मच देसी घी और फिर जो मैरिनेट किया हुआ चिकन है उसे हम इसमें डाल देंगे। मैरिनेटेड चिकन में आप चाहें तो ऑरेंज फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर ऑरेंज फूड कलर का यूज नहीं किया है। और सारा चिकन इसमें डाल देंगे और HIGH FLAMES पर हमें 10 मिनट तक इसे भुनना है।
HIGH FLAME पर 10 मिनट भुनने के बाद चिकन को इस स्टेज पर जबकि इसमें थोड़ा सा पानी रह जाए, ये देखिए बहुत ही थोड़ा सा इसमें पानी रह गया है। अब इस स्टेज पर हम कुकर का ढक्कन बंद करके एक विसल आने तक पका लेंगे। गैस की फ्लेम हाई ही रखेंगे। इससे क्या होगा कि चिकन भी पक जाएगा, अच्छे से गल जाएगा और मसाला भी भुन जाएगा। और एक विसल आ गया है, ये देखिए कुकर का ढक्कन खोल के देख लेते हैं। चिकन अच्छे से पक चुका है, गल चुका है और मसाला भी अच्छे से भुन गया है। देखिए काफ़ी ऑयल रिलीज हो गया है। ये देखिए कितना ऑयल रिलीज हुआ है, इसका मतलब कि हमारा मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम चिकन को थोड़ा सा नीचे अच्छे से सेट कर देते हैं और फिर इसके ऊपर डालेंगे बिरिस्ता और साथ ही डालेंगे थोड़े से कटे हुए पुदीना और धनिया की पत्ती। और जो पके हुए चावल है जो मैंने बना कर रखा था उसको हम सारा चावल इसके ऊपर डालकर अच्छे से सेट कर लेंगे।
इस तरह से कुकर में बिरयानी बनाना बहुत ही इजी है क्योंकि इसमें आपको घंटों दम लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती है और बहुत ही अच्छा बनता है। इसमें हम सबसे ऊपर डाल देंगे थोड़ी सी पुदीना पत्ती और कटी हुई धनिया पत्ती, साथ ही इसमें डालेंगे बचा हुआ ब्राउन अनियन और फिर इसमें डालेंगे गुलाब जल। गुलाब जल मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच गुलाब जल डाला है और इस गुलाब जल डालने के बाद हम डालेंगे दो बूंद केवड़ा एसेंस और साथ ही हम डालेंगे food colour. Food colour optional है लेकिन देखने में अच्छा लगता है, इसलिए मैंने ऊपर से थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर दिया है। अब जो पानी निकला था चावल से उसी पानी को मैंने यहाँ यूज किया है और एक चौथाई कप पानी डाल देंगे। पानी डालने से चावल मॉइस्ट रहेगा और काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। अब ढक्कन बंद करके हम HIGH FLAMES पर ही इसे एक विसल, जैसे ही एक विसल आने लगेगा गैस की फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। पूरा विसल हमें आने नहीं देना है, जैसे लगे कि हाँ एक विसल आने वाला है उसी स्टेज पर हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और फिर इसे ठंडा होने देंगे कुकर को। जब प्रेशर निकल जाएगा तब हम इसका ढक्कन खोलकर चेक करेंगे। जैसे ही एक विसल आने वाला था मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी और 10 मिनट हम रुककर उसके बाद हम इसका ढक्कन खोलेंगे ताकि इसमें जो भी प्रेशर है वो अपने आप निकल जाए। और 10 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे और ये देखिए हमारी बिरयानी बिल्कुल रेडी है।
बहुत ही अच्छी बिरयानी बनकर रेडी हुई है, बहुत अच्छी सी खुशबू इससे आ रही है। तो आप भी एक बार इस तरीके से बिरयानी बनाकर देखिए, आपको बिरयानी बनाना बहुत ही आसान लगने लगेगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा और वीडियो के नीचे बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि जब भी, भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और हाँ, अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल Subscribe करना ना भूलिएगा। तो मिलती हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.